ये यहाँ पे पता नहीं कुछ मिस्टीरियस ऑब्जेक्ट है, ये जगह जगह आ जाता है। जैसे अपनी यहाँ पे विंड टर्बाइंस के पास काफ़ी सारे आ गए हैं और ये इधर से जा रहे हैं। यहाँ पे मीटियोर गिरने वाला है, बच गया अभी सीधा इसके ऊपर गिरता, ये भी ख़राब हो जाते। ये MARS वाली CITY जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा इशू आ रहे थे, तो मैंने इसमें जो एक बहुत बड़ा चेंज कर दिया है कि यहाँ पे एक सेपरेट मैंने पावर के लिए और पानी के लिए और OXYGEN के लिए बना दिया है और यहाँ पे काफ़ी बड़ी STORAGE बना दी है। ये सारी की सारी बैटरी है, यहाँ पे सोलर पैनल है और ये जो है विंड टर्बाइन है, इनसे ELECTRICITY जनरेट होती है। ये यहाँ पे OXYGEN जनरेटर है, ये पानी के टैंक है और पानी जहाँ जहाँ मिल रहा है वहाँ से जो है इनमें आके स्टोर हो रहा है। और यहाँ पे काफ़ी बड़ी STORAGE हो चुकी है, इतनी बड़ी STORAGE हो चुकी है कि अगर दो दिन तक भी जो है यहाँ पे प्रोडक्शन ना हो किसी चीज़ की तो इस STORAGE से ही काम चल जाएगा। और मैंने यहाँ पे जो है पूरा का पूरा जो है चेंज कर दिया है। अब यहाँ पे जो है प्रॉपर तरीके से मैंने बनाया है एक साइड पूरी STORAGE के लिए। और यहाँ पे जो है अपने DOME है, इन डोम्स के अंदर जो है अपने मार्शियंस रह रहे हैं और यहाँ पे काम कर रहे हैं। ये यहाँ पे मेटल्स फैक्ट्री है, इधर पॉलीमर फैक्ट्री है, इधर जो है मशीन पार्ट्स की फैक्ट्री है और यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स की फैक्ट्री है। और इधर जो है रेयर METAL निकल रहा है इससे, जिसे मैं EARTH पे एक्सपोर्ट भी कर सकता हूँ। और बाकी मैंने इस बार थोड़ा सा जो है पहले से प्लानिंग करके बनाया है। ये जितनी भी चीज़ें यहाँ चल रही है इन सबको टाइम टू टाइम रिपेयर होने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए होता है। जैसे इस WATER एक्सट्रैक्टर को रिपेयर होने के लिए मशीन पार्ट चाहिए होते हैं, तो मैंने मशीन पार्ट की छोटी सी STORAGE के पास ही बना दी है और यहाँ पे मशीन पार्ट्स पहले से स्टॉक करके रख दिए हैं ताकि यहाँ पे जब भी रिपेयर की जरूरत पड़े तो ये वाला रॉ मटेरियल यहाँ पे अवेलेबल हो। अगर रॉ मटेरियल यहाँ पे अवेलेबल नहीं होगा तो ये जो है रुक जाएगा और इसके रुकते ही जो है इश्यू आना शुरू हो जाता है। तो हर किसी मशीन को या जितनी भी फैक्ट्री हैं सबको रिपेयर होने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए होता है। जो भी उन्हें रिपेयर होने के लिए चाहिए होता है वो मैंने उनके पास रख दिया है। जैसे ये DRONE कंट्रोलर्स हैं जो ड्रोन्स को कंट्रोल करते हैं, इन्हें रिपेयर होने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स के पार्ट चाहिए होते हैं, तो मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स के पार्ट्स इनके पास ही रख दिए हैं। और अभी जो है फिलहाल यहाँ पे सिर्फ 22 कॉलोनिस्ट है, तो मुझे आज से जो है और कॉलोनिस्ट बुलाने हैं। तो मैं अब एक बार ROCKET यहाँ बुला ही लेता हूँ। अभी मेरी तीन ROCKET जो है EARTH पे है, तो मैं तीन ROCKET जो है पूरी की पूरी बुला सकता हूँ। एक ROCKET में अभी जो है बाईस आ सकते हैं और इसमें सारे मैंने इंजीनियर्स चूज़ कर रखे हैं। एक ये नो स्पेशलाइजेशन वाला है, इसको हटा देता हूँ, इसकी जगह इंजीनियर चूज़ कर लेता हूँ। इस ROCKET में जो है बाईस हो गए, इसको लॉन्च कर दिया। और इसके अलावा दो ROCKET और लॉन्च करनी है क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारी फैक्ट्रीज काम कर रही हैं, तो उनके लिए जो है काफ़ी सारे यहाँ वर्कर्स चाहिए। फोर्टी फोर हो गए और अभी एक ROCKET और है। इस ROCKET में जो है सारे के सारे जियोलॉजिस्ट बुला लेता हूँ। यहाँ पे इंजीनियर्स तो जो है काफ़ी सारे हो गए, इसमें जियोलॉजिस्ट चाहिए। जियोलॉजिस्ट भी जो है काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट पड़ रही है यहाँ पे, तो ये सारे जियोलॉजिस्ट हो गए। और अभी शायद एक और ROCKET बची हुई है, चार ROCKET मेरी EARTH पे पहुँच चुके हैं। एक मैंने थोड़ी देर पहले ही भेजी थी और इसमें यहाँ पे जियोलॉजिस्ट ही आन देता हूँ। तो 88 नए जो है कॉलोनिस्ट यहाँ पे आने वाले हैं और 88 कॉलोनिस्ट के लिए काफ़ी सारी जगह है। मैंने यहाँ पे जो है अपार्टमेंट बना रखी है ये रही, और ये बीच में मैंने एक मेडिकल सेंटर बना दिया है इनके इलाज वगैरह के लिए।
और यहाँ पे जो है एक WATER रिक्लेमेशन सिस्टम बना दिया है, जिससे पानी जो है दोबारा से रीयूज़ हो जाएगा तो पानी की कंजप्शन कम हो जाएगी। और एक यहाँ पे जो है ये रहा अपार्टमेंट रुकने की, और हर किसी DOME के अंदर रेस्टोरेंट है अलग से खाना खाने के लिए, ताकि जितने वर्कर्स यहाँ काम कर रहे हैं उन्हें खाना टाइम से मिलता रहे। और एक DOME मैं यहाँ पे तैयार कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे मुझे रेयर METAL मिल गया है, और रेयर METAL में काम कराने के लिए उसके पास जो है DOME बनाना पड़ता है। तो अब मुझे जो है दो तीन जगह और रेयर METAL मिला है, जैसे ये यहाँ पे जहाँ पे डॉलर का साइन आ रहा है ये वाला, और एक ये रहा, और एक और मिला था मुझे, एक यहाँ पे है शायद, इधर भी नहीं है, एक ये रहा यहाँ पे है। तो तीन तो बिल्कुल पास पास हैं। तो यहाँ पे तीन छोटे छोटे मुझे DOME बनाने पड़ेंगे और यहाँ से मुझे रेयर METAL निकालना पड़ेगा, क्योंकि अब फंडिंग भी जो है कम ही बची है, 3.7 बिलियन डॉलर बची है। और मैं ये रेयर METAL जब EARTH पे भेजूंगा तो वहाँ से मुझे अच्छा खासा अमाउंट मिलेगा, तभी अपना ये मिशन चल पाएगा, नहीं तो ये मिशन जो है फेल हो जाएगा। और अभी ये सारे के सारे इधर उधर भागे घूम रहे हैं और यहाँ पे प्रोडक्शन के लिए कुछ कम पड़ रहा है।
Sector scan.
इस वाले में क्या हुआ है, इसमें एक METAL पीस चाहिए था तो हो गया ये रिपेयर। और ये कॉलोनिस्ट जो है इतने आसानी से काम नहीं करते, कई बार इन्हें पकड़ पकड़ के यहाँ पे लाना पड़ता है काम कराने के लिए, जब जाके ये काम करने आते हैं, नहीं तो भाग जाते हैं और आराम करने चले जाते हैं अपने अपार्टमेंट्स के अंदर। और कहीं पे जो है लीकेज हुई है एक, ये लीकेज यहाँ पे हो रखी है, इधर की साइड जो है पावर लीक हो रही है और काफ़ी ज़्यादा पावर लीक हो रही है यहाँ पे।
Anomaly found.
और ड्रोन्स कहाँ पे हैं, DRONE ये इधर की साइड जा रहे हैं, ये मैंने ऑटोमेटिक मोड पे लगा रखे हैं। यहाँ जितने भी रिसोर्सेज मिल रहे हैं METAL पीस वगैरह उन्हें ये कलेक्ट कर करके ला रहे हैं, बट फिलहाल मुझे METAL पीस वहाँ पे लेके जाना है जहाँ पे लीकेज हो रही है, तो जो है इन्हें मैं मैनुअली बुला देता हूँ। और METAL पीस काफ़ी सारे अभी यहाँ पे रखे हुए हैं, तो इस वाले आरसी ट्रांसपोर्ट में ये वाले METAL पीसेस भर लेता हूँ और इन्हें लेके चलता हूँ जहाँ पे लीकेज हो रही है। ये METAL पीस चाहिए लीकेज को रिपेयर करने के लिए। ये हो गया पूरा का पूरा फुल, एक दो पीस ही लगेंगे, बाकी मैं जो है इधर की साइड रख दूंगा जहाँ पे सोलर पैनल्स रखे हुए हैं, उधर भी जो है रिपेयर के लिए कंटिन्यूसली चाहिए होते हैं। ये आ गया यहाँ पे फटाफट से ये DRONE खड़े हुए हैं, DRONE जो है इसमें से METAL पीस लेके इसको रिपेयर कर देंगे जहाँ जहाँ पे लीकेज हो रही है। तो ये भाग कहाँ गया, अबे कहाँ जा रहा है, इधर आ। ये ऑटोमेटिक मोड पे है तो ये फटाफट जो है यहाँ पे दे के दूसरे रिसोर्सेज कलेक्ट करने के लिए भाग रहा था, बट यहाँ पे और जगह भी लीकेज है तो अभी एक मिनट रुकना पड़ेगा यहाँ पे। और ये इधर की साइड मैंने एक एक्स्ट्रा लाइन बना रखी है, इसकी ज़रूरत तो नहीं है, इसको फालतू में रिपेयर करना पड़ता है, इसको हटा ही देता हूँ। ये हटा दिया और ये भी जो है लीकेज इसकी रिपेयर हो गई। और जितने बचे हुए METAL पीस हैं उन्हें यहाँ पे ला के रख देता हूँ। इधर की STORAGE खाली हो गई है, यहाँ पे रिपेयर के लिए काफ़ी सारे METAL पीस की रिक्वायरमेंट पड़ रही है, क्योंकि यहाँ पे सोलर पैनल्स को भी रिपेयर करना पड़ता है, ये OXYGEN के जो MOXIE जनरेटर हैं इनको भी रिपेयर करना पड़ता है, और ये WATER टैंक्स को भी रिपेयर करना पड़ता है, और सबको रिपेयर करने के लिए METAL पीसेस चाहिए। जैसे अभी काफ़ी सारे तो ख़राब भी हो गए हैं, अभी यहाँ METAL पीस आ गए हैं, फटाफट से ये DRONE जो है यहाँ से METAL पीस लेके इन्हें रिपेयर कर देंगे। ये चले गए सारे के सारे जो है METAL पीस लेके रिपेयर करने के लिए।
तो ये रिपेयर जैसे जैसे होते जा रहे हैं वैसे वैसे चलना शुरू हो गए हैं। ये जो कुछ रुके हुए हैं ये रिपेयर नहीं हुए हैं अभी। तो ये तो सारे के सारे METAL पीस इन्होंने यूज़ कर भी दिए। अभी जो है और METAL पीस भर के लेके आता हूँ इसके अंदर। बाकी अपनी चारों रॉकेट्स आ चुकी हैं, इन्हें यहाँ पे लैंड कराना शुरू करता हूँ। और इनके आते ही जो है यहाँ पे सौ से ज़्यादा कॉलोनिस्ट हो जाएंगे और अपनी फैक्ट्रीज में काम करने के लिए काफ़ी सारे वर्कर्स मिल जाएंगे, तो फटाफट से जो है काम होना शुरू हो जाएगा।
Incoming.
तो चारों के चारों ROCKET आ चुकी है और इनमें से अब उतरने वाले हैं अपने नए कॉलोनिस्ट। ये उतर के भागते हुए जाएंगे। अभी ये अलग-अलग जगह जाएंगे। अभी तो वैसे ज़्यादातर इंजीनियर्स हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स वाली फैक्ट्री और मशीन पार्ट्स की फैक्ट्री की तरफ ही भागने वाले हैं ये। और जंप कर करके आ रहे हैं यहाँ पे, आराम से कूदते हुए जा रहे हैं।
New colonists have arrived.
और सबके दिमाग में जो है घर का चल रहा है। यहाँ पे काफ़ी जगह है रहने के लिए, जगह कम पड़ेगी तो मैं और अपार्टमेंट्स बना दूँ। अपार्टमेंट्स बनाने में तो जो है एक मिनट ही लगती है, बस CONCRETE पीस ही चाहिए होते हैं। 108 कॉलोनिस्ट हो गए हैं और ज़्यादातर सारे के सारे तो जो है पॉलीमर फैक्ट्री में काम करने गए हैं। पॉलीमर फैक्ट्री में जो है पूरे स्लॉट्स भर गए हैं जितने भी काम करने के थे। सही है ये तो। इन रॉकेट्स को फटाफट से वापस भेजता हूँ। अभी तो जो है इनमें काफ़ी सारा खाना है, 220 पैकेट इसमें है, 220 इसमें है, सब में 220 आए हैं, तो 880 पैकेट तो खाने के ही आगे। और खाने की मैंने यहाँ बहुत बड़ी STORAGE बना रखी है, इसकी कैपेसिटी जो है 4000 पैकेट्स की है, तो आराम से इसमें आ जाएंगे। ये ड्रोन्स लग तो गए हैं इसको अनलोड करने में। वैसे मैं जो है यहाँ पे एक और लगा देता हूँ फूड STORAGE का, कुछ यहाँ पे जल्दी से अनलोड हो जाएंगे। एक इधर लगा दिया, इसमें से भी जल्दी से अनलोड कर लेंगे। बाकी अभी मुझे जो है वहाँ से सप्लाई पोर्ट मंगाना पड़ेगा क्योंकि आरसी ट्रांसपोर्ट मेरे पास कम पड़ गए हैं। आरसी ट्रांसपोर्ट मुझे और चाहिए और एक में जो है सिर्फ एक ही आरसी ट्रांसपोर्ट आ सकता है एक सप्लाई पोर्ट के अंदर। ठीक है, दो तीन सप्लाई पोर्ट मंगा लेता हूँ क्योंकि आरसी ट्रांसपोर्ट से ही जो है मैं रिसोर्सेज इधर उधर भेजता हूँ और यही जो है रिसोर्सेज बाहर से ढूंढ के लेके आ रहे हैं काफ़ी सारे, जो ऑलमोस्ट फ्री में मिल रहे हैं, मुझे फैक्ट्री में नहीं बनाने पड़ रहे। तो अभी दो तो मंगा लिए और मंगा लेता हूँ, तीन हो गए और अभी एक और करना है, चार हो गए। और अब सिर्फ बैलेंस बचा है 2.9 बिलियन डॉलर का। तो यहाँ पे रेयर मेटल्स एक्सट्रैक्टर भी लगाना है और एक ही कुछ और चीज़ मिली है, इसको भी स्कैन करना है। मेरे पास आरसी EXPLORER तो है, इसको भी स्कैन करता हूँ, यहाँ पे देखता हूँ क्या मिलता है। इधर ये स्कैन तो कर रहा है, यहाँ पे भी जो है रेयर METAL मिल जाए या पानी मिल जाए, पानी की भी ज़रूरत है। जैसे पानी की STORAGE मैंने काफ़ी बड़ी कर ली है, 1100 लीटर पानी स्टोर रहता है, बट प्रोडक्शन जो है डिमांड के बराबर ही हो रही है, बस एक लीटर एक्स्ट्रा प्रोड्यूस हो रहा है। अभी तो स्कैन ही कर रहा है, शायद इसको टाइम लगेगा, यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही डीप स्कैन करना पड़ रहा है, अभी आके देख लूँगा। और इधर पॉलीमर्स तो बनने शुरू हो गए हैं और पॉलीमर्स की जो है काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि मैंने एक और ELECTRICITY की STORAGE के लिए बैटरीज यहाँ बनाई है और इन बैटरीज को बनाने के लिए पॉलीमर चाहिए। ये अपने जो है ड्रोन्स अभी पॉलीमर्स ले लेके आ रहे हैं और इन बैटरीज को बना रहे हैं।
और इन वाली बैटरीज के बाद ELECTRICITY की STORAGE और ज़्यादा बढ़ जाएगी। अभी जो है fourteen thousand eight hundred units store हो सकती हैं और जैसे जैसे ये बने जा रही हैं वैसे वैसे STORAGE और बढ़ती जा रही है। और यहाँ पे फिर से कोई काम नहीं कर रहा, ये सारे सारे ऐसे भाग के घूम रहे हैं, इधर आके काम कर लो METAL फैक्ट्री के अंदर। इस वाली में तो आ गए काफ़ी सारे और यहाँ से कुछ को और पकड़ के लेके आता हूँ इधर की साइड, ये भी आ गए, इधर भी काफ़ी सारे आ गए। और ये इसमें इसको क्या हो गया, ये मशीन पार्ट्स की फैक्ट्री को चाहिए दो इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट रिपेयर होने के लिए। और इधर तो कोई आया ही नहीं इस वाले DOME में। ये रेयर METAL निकालने काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। उधर ये काम क्यों नहीं कर रहे, अब इसमें आके काम करो, यहाँ से निकालो रेयर METAL, रेयर METAL निकलेंगे तभी तो मैं इलेक्ट्रॉनिक्स जो है और बना पाऊंगा। तो इलेक्ट्रॉनिक्स वहाँ पे काफ़ी सारे बन रखे हैं और अपने जो है चारों सप्लाई पोर्ट भी आ चुके हैं, तो इन्हें इधर ही उतार लेता हूँ। तो इसमें ट्रांसपोर्ट वाले ROVERS हैं, एक तो ये आ गया, इसमें ही भर लेता हूँ। ये मुझे लेके जाना है अभी जो है अपनी मशीन पार्ट्स की फैक्ट्री ख़राब हो गई है तो उसको रिपेयर करने के लिए चाहिए। इतने काफ़ी है तो सारे ले चलता हूँ, उधर ही रख दूँगा। ये ले जाके इधर ला के रख देता हूँ। और इसको इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स ही चाहिए रिपेयर होने के लिए। और यहाँ पे METAL बन के इधर आके स्टोर होने शुरू हो गया है और ये अंदर जा रहे हैं, इसमें काफ़ी ज़्यादा डीप लग रहा है ये। और अभी तो अपनी फ्यूल रिफाइनरी वैसे सही चल रही है, बट यहाँ पे STORAGE फुल हो चुकी है। ये जो है और स्टोर करने के लिए है नहीं, इसलिए ज़्यादा फ्यूल प्रोड्यूस कर नहीं रही, तो यहाँ से ये भी खाली करना पड़ेगा। वैसे मैं इधर एक STORAGE और लगा देता हूँ फ्यूल की बाहर की साइड, क्योंकि फ्यूल काफ़ी सारा बन रहा है तो काफ़ी सारी STORAGE चाहिए। कोई ना कोई DRONE आके यहाँ पे जो है जैसे खाली करके इधर रख देगा। ये आ गए सारे के सारे भाग के आते हैं। ड्रोन्स की पूरी की पूरी आर्मी है यहाँ पे, फटाफट से काम करने में लग जाते हैं। और यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स की भी एक STORAGE मुझे बनानी पड़ेगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स की भी बार बार रिक्वायरमेंट पड़ रही है ये अपनी मशीन पार्ट्स की फैक्ट्री को रिपेयर करने के लिए। तो एक इलेक्ट्रॉनिक्स की STORAGE यहाँ पे लगा देता हूँ। यहाँ से जो है इन मेटल्स को भर के लेके चलता हूँ और उधर पहुँचाता हूँ जहाँ पे सोलर पैनल्स लगे हुए हैं। और कहीं पे लीकेज फिर से हो गई है, ये लीकेज यहाँ पर ये DRONE लग तो गया रिपेयर करने में, और एक यहाँ पर ये इसको भी कर देंगे। मैंने METAL पार्ट्स यहाँ रख रखे हैं तो ये METAL पार्ट्स से ऑटोमेटिकली रिपेयर करते रहते हैं। और मैंने ज़्यादातर DRONE हब्स के पास ना ऐसा जो है STORAGE बना दिया है जिसमें जो भी उस एरिया में रिपेयर करने के लिए मटेरियल चाहिए वो यहाँ पे रखा जाता है। जैसे दो मटेरियल खत्म हो गए हैं और METAL पार्ट्स बच रहे हैं अभी। और इस DRONE हब की रेंज होती है, जैसे ये DRONE हब की इतनी रेंज है, इतनी रेंज में जितना भी काम है ये DRONE हब कंट्रोल करेगा ड्रोन्स को भेज भेज के। और बाकी जो अपने सप्लाई पोर्ट्स हैं उन्हें भी उतार लूँ। दो सप्लाई पोर्ट्स तो ऊपर ऑर्बिट में घूम रहे हैं। ये आ गए सप्लाई पोर्ट्स और इनमें जो है आरसी ट्रांसपोर्ट वाला है, इन सबको भी काम पे लगाता हूँ ऑटोमेटिकली रिसोर्स कलेक्ट करने के लिए। और एक जो है यहाँ पे रह गया, इसको भी ऑटोमेटिक मोड पे लगा देता हूँ। और ये जो सप्लाई पोर्ट्स है ये वन टाइम यूज़ होते हैं तो इन्हें डिस्ट्रॉय करता हूँ, इससे पाँच छः METAL पीस मिल जाएंगे।
ये CONCRETE एक्सट्रैक्टर ख़राब हो गया, इसको मशीन पार्ट चाहिए। इधर भी एक मशीन पार्ट की STORAGE बना के यहाँ पे भी कुछ मशीन पार्ट ला के रखता हूँ। एक बार ये सारी चीज़ें बन जाएंगी, यहाँ प्रॉपर STORAGE हो जाएगी, उसके बाद ज़्यादातर चीज़ें ख़राब नहीं होंगी, सब ऑटोमेटिकली चलती रहेंगी। फिर जो है इस COLONY में कोई इशू नहीं आने वाला, फिर तो इस COLONY को मैं पूरा एक्सपेंड करता हुआ चला जाऊँगा, क्योंकि कुछ भी चीज़ अगर ख़राब होएगी तो वो ऑटोमेटिकली रिपेयर होती रहेगी। और ये जो यहाँ पे पत्थर निकल रहे हैं ये नीचे से निकल रहे हैं, क्योंकि अभी मेटल्स निकाल के ला रहे हैं तब पत्थर काफ़ी सारे इकट्ठे हो रहे हैं। ये मैंने यहाँ डंपिंग साइड बना रखी है, इनका बाद में देखना पड़ेगा क्या मैं कर सकता हूँ, क्योंकि ये काफ़ी सारे इकट्ठे हो गए हैं, ये इधर भी इकट्ठे हो गए हैं। और ये ज़्यादा इकट्ठा जाए पास में तो वो वाला एक्सट्रैक्टर काम करना बंद कर देता है, जैसे यहाँ पे ज़्यादा इकट्ठे हो गए हैं, इसलिए METAL पार्ट्स की इस वाली फैक्ट्री ने मेटल्स निकालने बंद कर दिए हैं। तो एक डंपिंग साइट और लगाता हूँ यहाँ पे, इधर ही लगाता हूँ पास में, ये ड्रोन्स खाली कर देंगे। ऐसे सारे सारे बंद तो गए बट ये कनेक्ट नहीं हुए हैं। इनके साथ में जो है एक केबल की लाइन और डालनी पड़ेगी मुझे। पहले तो मैं रॉकेट्स को ही वापस भेजूँ, इसमें फ्यूल हो गया है, थोड़ा सा फूड रह गया है, फूड की ज़रूरत नहीं है, छोड़ता हूँ इसको, इसको वापस भेजता हूँ। अभी और कॉलोनीज बुलाने हैं वहाँ से। पहले इनकी सारों की ELECTRICITY केबल कनेक्ट करते हुए लेके आऊँ यहाँ से। ये इधर से हो गया, ये हो गया, हो गए सारे के सारे कनेक्ट। अभी यहाँ पे केबल बननी बाकी रहती है, ये ड्रोन्स लेके आ रहे हैं, METAL पीसेस के केबल को बना रहे हैं। होगी सारी बैटरीज कनेक्ट। और अब देख लेता हूँ टोटल STORAGE कैपेसिटी कितनी हुई, अट्ठारह हज़ार दो सौ यूनिट्स मैं ELECTRICITY की स्टोर कर सकता हूँ और अभी दस हज़ार यूनिट्स जो है स्टोर्ड है। प्रोडक्शन भी जो है सेवन थर्टी सेवन यूनिट्स का हो रहा है और डिमांड खाली फाइव हंड्रेड थर्टी फोर की है। तो अब STORAGE भी है और प्रोडक्शन भी है अच्छी खासी, तो अब तो कोई इशू नहीं आएगा। और एक बैटरी की STORAGE मैंने यहाँ पे अलग इसलिए बनाई है क्योंकि अगर कोई मीटियोर वगैरह यहाँ बीच में गिर गया तो इधर से लाइन वगैरह टूट सकती है और यहाँ से जो है पूरी COLONY को पावर जानी बंद हो जाएगी। तो ऐसा हुआ तो इधर से ये वाली बैटरी जो है पावर देना शुरू कर देंगी और पावर इस साइड से आनी शुरू हो जाएगी। और यहाँ पे क्या हुआ, और यहाँ पे जो है इस मेटल्स एक्सट्रैक्टर ने सारे के सारे METAL ज़मीन से निकाल लिए हैं, जितने भी इस जगह मिले थे वो ख़त्म हो चुके हैं। तो अब नीचे मेटल्स का डिपॉजिट ही नहीं रहा है, तो इसको मैं अब जो है डिस्ट्रॉय कर सकता हूँ, इसकी अब ज़रूरत नहीं है। ये यहाँ डिस्ट्रॉय हो गया।
A colonist has died.
कॉलोनिस्ट को क्या हुआ, तो थोड़ा सा कुछ ना कुछ तो इशू आ रहा है। तीन कॉलोनिस्ट जो है जा चुके हैं और इधर पावर केबल हट गई है यहाँ से, ये इशू हुआ है। इधर पावर जानी बंद हो गई क्योंकि ये METAL एक्सट्रैक्टर के थ्रू जो है पावर जा रही थी, ये मैंने हटा दिया तो, तो पावर यहाँ पे अब जा नहीं रही। तो मैंने इधर कनेक्ट कर दिया है, ये डायरेक्ट इस पावर लाइन से कनेक्ट हो जाएगा। अभी इधर पावर जा ही नहीं रही, सारी सारी फैक्ट्रीज जो है रुक गई हैं।
Sector scan.
बन गया, आ गई पावर इस साइड। और इन वाली रॉकेट्स को भी देख लूँ, इसमें तो काफ़ी सारा खाना है अभी, इसमें भी है। ये वाली खाली हो चुकी है, इसको वापस भेजता हूँ।
और यहाँ पे खाने का मुझे लग रहा है एक बड़ी STORAGE मुझे बनानी ही पड़ेगी, या अभी छोटी छोटी ही लगा देता हूँ, बड़े वाली के लिए पावर देनी पड़ती है। और बाकी ये जो है ये ब्लैक क्यूब मैट्रिक्स है, ये यहाँ पे पता नहीं कुछ मिस्टीरियस ऑब्जेक्ट है, ये जगह जगह आ जाता है। जैसे अपनी यहाँ पे विंड टर्बाइंस के पास काफ़ी सारे आ गए हैं और इनका मुझे अब तक समझ नहीं आया है कि ये क्या है और ये क्यों यहाँ पे आके गिर रहे हैं। और ये कई जगह पे गिरे हुए हैं, यहाँ पे भी आ गए हैं और ये इधर भी आ गया है। तो ये कुछ मिस्टीरियस ऑब्जेक्ट हैं जिनका मुझे बाद में देखना पड़ेगा कि इनका होता क्या है या फिर इनसे कोई नुकसान भी हो सकता है या नहीं हो सकता। और ये शाइन भी कर रहे हैं और ये अपने आप ऐसे मूव भी करते रहते हैं। ये अपना एक आरसी ट्रांसपोर्ट यहाँ पे ख़राब हो गया है, ये जो है डस्ट में फंस गया था तो इधर इसकी हालत ख़राब हो गई है। इसको ठीक कराने के लिए मुझे आरसी कमांडर बुलाना पड़ेगा। और ये इधर से जा रहे हैं, यहाँ पे मीटियोर गिरने वाला है, बच गया अभी सीधा इसके ऊपर गिरता, ये भी ख़राब हो जाते। ये आरसी कमांडर आ गया, ये DRONE लेके आया है, ये इसे ठीक कर देगा। इसको यहाँ से हटा देता हूँ, इधर मीटियोर गिर रहे हैं, कहीं ये भी ख़राब हो जाए। तो अभी ये वाला WATER एक्सट्रैक्टर बंद हो गया क्योंकि यहाँ पे वेस्ट रॉक काफ़ी सारे इकट्ठे हो गए, तो ये वेस्ट रॉक यहाँ से हटाने पड़ेंगे। इसके लिए डंपिंग साइट जो है यहाँ बना दी। ये वेस्ट रॉक यहाँ हटेंगे तो ये फिर से जो है चालू होगा। और यहाँ पे जो है मशीन पार्ट्स ख़त्म हो गए हैं, तो ये जो है बंद भी हो सकता है। मशीन पार्ट्स मुझे और ला के रखने पड़ेंगे। और मशीन पार्ट्स तो अब काफ़ी सारे बन रहे हैं क्योंकि अपनी सारी फैक्ट्रीज काम करने लग गई हैं। और एक बार अंदर भी देख लूँ, अंदर इनका चल क्या रहा है। ये ज़्यादातर तो ऐसे के ऐसे घूमने में लगे हुए हैं और ये इनके ऊपर क्या बना रहा है, ये ये कुछ सोचते हुए घूम रहे हैं ऐसी, या फिर इनको समझ नहीं आ रहा इनको करना क्या है। और काफ़ी सारे खाली घूम रहे हैं ये, तो इनको ज़रा भेजूँ मैनुअली। इस रेस्टोरेंट में आके काम कर लो, यहाँ पे खाना वाना सर्व कर दो। इधर मैंने कुछ को काम दे दिया है। और क्या हो गया पावर में फिर से? आ, कुछ तो गड़बड़ हुई है, कहीं से लाइन टूटी है, इधर से लाइन ख़राब हो गई यहाँ पे। ये DRONE आ तो गए ठीक करने के लिए इसको। ये काफ़ी एक्टिवली काम करते हैं, फटाफट से आ जाते हैं, जितनी इनकी रेंज है उतनी रेंज में बहुत जल्दी काम करते हैं। तो इस वाले WATER एक्सट्रैक्टर के पास भी जो है काफ़ी सारे वेस्ट रॉक इकट्ठे हो चुके हैं। यहाँ पे भी जो है और वेस्ट रॉक की STORAGE बनानी पड़ेगी। ये इतने वेस्ट रॉक जो इकट्ठे होए जा रहे हैं, इनका भी कुछ ना कुछ जल्दी समाधान ढूंढना पड़ेगा।
A colonist has died.
और कॉलोनिस्ट को क्या हो गया, कॉलोनिस्टों को क्या इशू हो रहा है? खाना वगैरह सब कुछ तो है, या खाना ख़त्म हो गया? ये खाने का यहाँ बना तो रखा है, रेस्टोरेंट पे खाना रखा भी है यार बाहर, तो क्या इशू हो रहा है? सब चीज़ें तो हैं। खाने का मुझे लगता है मैनुअली थोड़ा सा मुझे भेजना पड़ेगा यहाँ से। एक आरसी ट्रांसपोर्ट को बुला लेता हूँ, इधर खड़ा हुआ है, इसको जो है ऑटोमेटिक मोड पे लगा देता हूँ यहाँ से खाना खाली करने में। इसके लिए बस मुझे यहाँ लोकेशन सेट करनी है और यहाँ से क्या उठाना है वो सेट करना है और इधर ला के जो है अनलोड कर देना है। तो अब ये ऑटोमेटिकली काम करता रहेगा, यहाँ से उठाता रहेगा और इधर ला के रखता रहेगा। ये लग गया यहाँ पे आके अपने आप काम करने में, यहाँ से सारे के सारे अपने आप खाली कर देगा।
और ये तीनों तीनों लाइन से METAL एक्सट्रैक्ट करके ला रहे हैं, बट ये फुल करके नहीं ला रहे, पाँच पाँच पीस क्यों लेके आ रहे हैं? इनमें से एक दो को हटाना पड़ेगा। ये क्या कर रहे हैं? एक में फोर्टी फाइव आ जाते हैं। यहाँ से मुझे कुछ CONCRETE लेके जानी है, CONCRETE भर लेता हूँ। CONCRETE का एक्सट्रैक्टर मैंने एक इधर लगाया है, ये अभी बना नहीं है, और एक एक्सट्रैक्टर यहाँ पे है, ये वाली CONCRETE लेके चलता हूँ। ये वाली CONCRETE अपने नए वाले DOME के लिए चाहिए, इस वाले के लिए, ये वाला भी कंप्लीट नहीं हुआ है। और यहाँ से भी जो है मुझे रेयर METAL निकालने हैं, तो इसको जल्दी से कंप्लीट करके अब जो नए कॉलोनिस्ट आएंगे उनको यहाँ पे रखूँगा। इन दोनों रॉकेट्स में तो अभी रहते हैं फूड के पैकेट, साठ साठ दोनों में बचे हुए हैं, इनको भी जल्दी से वापस भेजना है। और दो रॉकेट्स तो पहुँच चुकी हैं वहाँ पे, तो और बुला लेता हूँ यहाँ से। और अब तो स्पेशलाइजेशन की इतनी ज़रूरत है नहीं, जो भी आ रहे हैं सबको ही बुला लेता हूँ। और एक और ROCKET है अभी, इसको भी लॉन्च करा देता हूँ, तो फोर्टी फोर और आने वाले हैं। जितने ज़्यादा कॉलोनिस्ट आएंगे उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा, उतना अपने यहाँ पे वर्कर मिलेंगे काम करने के लिए। अच्छा, यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा PAYLOAD हो गई है और रेस्टोरेंट सिर्फ तीन ही है, इसलिए यहाँ पे जो है खाने को लेके लड़ाई वगैरह हो गई है। देखना पड़ेगा, रेस्टोरेंट में एक और लगा देता हूँ यार, लड़ने की ज़रूरत क्या है, एक रेस्टोरेंट में यहाँ पे और प्लेस कर देता हूँ। ये लो एक रेस्टोरेंट और ले लो इधर। और दो ROCKET आ चुकी हैं, एक को तो यहाँ उतारता हूँ और दूसरे वाली को इधर। तो वैसे ज़्यादातर सब काम ही कर रहे हैं, एक इधर कोई काम नहीं कर रहा है, तो यहाँ उतारता हूँ।
A colonist has died.
ये उतर गई ROCKET इधर, तो ये इसके अंदर गए काफ़ी सारे COLONY से यहाँ काम कर लेंगे। ये बना क्यों नहीं अभी तक? CONCRETE के पीस मैंने भेज तो दिए यहाँ पे, सारी CONCRETE इन्होंने लगा भी दी। CONCRETE चाहिए यहाँ पे, CONCRETE भेजता हूँ फटाफट से, इनके रहने के लिए जगह चाहिए होगी। बाकी इनके लिए यहाँ पे एक ओपन एयर जिम भी बना देता हूँ। ये एक ओपन एयर जिम बना दिया इनके लिए, तो इनकी हेल्थ भी ठीक रहेगी। और यहाँ पे बीच में एक मेडिकल सेंटर लगा देता हूँ। ये हो गया बीच में एक मेडिकल सेंटर इसमें, और इसको जो है ट्वेंटी फोर आवर काम कराता हूँ यहाँ पे, तो सारी चीज़ों में ट्वेंटी फोर आवर काम चलेगा, जिसको जब काम करना है वो उस शिफ्ट में काम कर सकता है। बाकी इन दोनों रॉकेट्स से भी जो है सारा खाना निकल चुका है, इन्हें वापस भेजता हूँ। अभी जो है और कॉलोनीज बुलाने हैं। और इस वाली ROCKET से इसमें तो खाना अभी काफ़ी सारा पड़ा हुआ है, इससे निकाला क्यों नहीं? इतनी सारी STORAGE यहाँ पे है तो सही, इसमें इतना टाइम क्यों लगा रहा है खाना निकालने में? और इसमें भी अभी एक सौ तेईस फूड के पैकेट पड़े हुए हैं। इधर की साइड ना ड्रोन्स कम है, सिर्फ छः ही ड्रोन्स हैं, इन्हीं से काम चल रहा है। कुछ ड्रोन्स मैं दूसरी जगह से लेके आता हूँ जहाँ पे एक्स्ट्रा खड़े हों। इधर भी एक्स्ट्रा नहीं खड़े हैं, और ये भी रुक गया फिर से।
Meteor incoming.
पानी की शॉर्टेज है इसलिए जो है इतना ज़्यादा इशू हो रहा है। और मीटियोर यहाँ पे गिरा है, और ये ब्लैक क्यूब्स तो कुछ ज़्यादा ही होते जा रहे हैं यहाँ पे। अभी इसको फटाफट से रिपेयर करा देता हूँ। ये क्यों रुका हुआ है? अच्छा, डंपिंग साइट जो है पूरी भर गई है। यहाँ पे काफ़ी सारे ड्रोन्स ना एक्स्ट्रा खड़े हुए हैं, इनमें से कुछ ड्रोन्स को उधर लेके चलता हूँ, इनको असाइन कर देता हूँ इस वाले के साथ। यहाँ पे चार ड्रोन्स की ज़रूरत पड़ रही है।
तो इस वाली ROCKET में दस रेयर METAL भी जो है EARTH पे मैं भेज रहा हूँ, जिससे मुझे थोड़ा बैलेंस मिल जाएगा। अभी three point two billion dollar है, इसका जो है काफ़ी अच्छा खासा अमाउंट मिलने वाला है। अभी बस इसमें थोड़ा सा खाना रह गया, वो और अनलोड हो जाए, उसके बाद इसे मैं लॉन्च कर देता हूँ। इससे उतरवा देता हूँ, इसे जल्दी उतर जाएगा। इसने उतार लिया, बस इसको यहाँ पे ले आता हूँ, ये इधर यहाँ से उतार लेंगे DRONE से, और अब इसे जो है लॉन्च कर देता हूँ। क्या हुआ, फ्यूल नहीं आया इसमें? तो फ्यूल के सिर्फ अभी फोर्टीन डब्बे हैं, सोलह डब्बे और चाहिए फ्यूल के। इसको खाने को तो यहीं उतारो और इसमें फ्यूल भर के ले आता हूँ। फ्यूल तो काफ़ी सारा है, अपनी दो फ्यूल रिफाइनरी काफ़ी सारा फ्यूल बना रही हैं। यहाँ पे पूरा का पूरा STORAGE फुल हो गया है, इतना सारा फ्यूल है यहाँ पे। ये यहाँ पे इस STORAGE में ये ऑटोमेटिक वाला है, ये ऐसे पीछे जाएगा, वहाँ से फ्यूल के डब्बे उठाएगा, उधर ला के रख देगा, इधर से DRONE लोड कर लेगा। तो इस वाली ROCKET को तो लॉन्च कर दिया, और अब जो है इसमें कितने हैं, थर्टी वन फ्यूल के डब्बे हैं। इस वाली को भी लॉन्च करता हूँ उसमें फ्यूल भर के, क्योंकि अभी पैसेंजर्स तो कंटिन्यूसली मुझे बुलाने हैं, जितने ज़्यादा यहाँ पे कॉलोनिस्ट आएंगे उतना बढ़िया रहेगा। बस अब जैसे कॉलोनिस्ट आए जा रहे हैं वैसे वैसे WATER की डिमांड ही बढ़ती जाएगी, तो WATER की मुझे और जगह रिसर्च करनी पड़ेगी, और जगह WATER मिलना चाहिए। अभी तीन जगह मिला है, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक इधर। तो ये तीन जगह से तो मैं निकाल ही रहा हूँ। अभी ये काफ़ी सारा एरिया जो है अनएक्सप्लोर्ड है, यहाँ पे भी जो है एक्सप्लोरेशन के लिए लगाता हूँ, इधर कहीं पानी मिलेगा तो पता चल जाएगा। इसमें भी हो गया फ्यूल, इसको ही वापस भेजता हूँ।
Research complete.
और यहाँ पे इतने सारे DRONE हैं, ये फालतू में यहाँ पे इनकी ज़रूरत भी नहीं है, इनको किसी काम के इलाके में भेजता हूँ जहाँ पे ज़रूरत भी हो, उधर फालतू में पार्क को रखे हैं। इधर भी काफ़ी सारे पार्क को रखे हैं।
Meteor incoming.
और इधर मैंने एक नया DRONE हब तो यहाँ पे लगाया था, इसी पे साइन कर देता हूँ। एक DRONE हब अभी मेरे पास और भी है, वो मैं यहाँ पे कहीं लगाने वाला हूँ, उसे लगा ही देता हूँ, क्योंकि इधर भी जो है DOME बनाने हैं अभी। अभी फ़िलहाल एक ही DRONE हब बचा हुआ है, अगर और चाहिए होंगे तो मुझे EARTH से मंगाने पड़ेंगे। इस DRONE हब को मैं ऐसे लगाता हूँ कि यहाँ पे जो तीन जगह हैं जहाँ पे रेयर METAL मिलेगा, तीनों को एक साथ एक ही DRONE हब कंट्रोल कर सके।
Meteor incoming.
और क्या हुआ है, कहीं पे कुछ तो लाइन वगैरह टूटी है, एक मिनट देखूँ, कुछ तो लीकेज कहीं पे हो गई है, यहाँ पे हुई है। और ये जो रेयर मेटल्स मैंने EARTH पे भेजे थे उसके मुझे थ्री फिफ्टी मिलियन डॉलर मिले हैं। तो ये सारी बैटरीज को पॉलीमर चाहिए रिपेयर होने के लिए, और पॉलीमर अभी फैक्ट्री में बंद तो रहा है, थोड़ी देर में ला के यहाँ पे रख देता हूँ। और पहले मैं जो है यहाँ पे DRONE हब लगाने वाला हूँ। DRONE हब लगाने के लिए ना यहाँ पे बीच में जगह आ रही है ये वाली, बट ये बीच में यहाँ पे पत्थर आ रहे हैं, ये पत्थर मुझे हटाने पड़ेंगे। पहले इसको एरिया को पूरा फ्लैट कर लेता हूँ। ये आर सी EXPLORER ख़राब हो गया है यहाँ पे, ये रिपेयर भी हो पाएगा या नहीं हो पाएगा।
Received.
अभी एक और फंडिंग मिली है ढाई सौ मिलियन की, ये भी रेयर मेटल्स की पेमेंट है जो दो ROCKET से मैंने अलग अलग रेयर मेटल्स भेजे थे। और अभी ये यहाँ पे आ तो गए DRONE, ये इसको रिपेयर कर देंगे वैसे, हाँ हो गया रिपेयर, क्योंकि अभी एक ही आर सी EXPLORER है, इसी से सारी रिसर्च चल रही है।
इसको लगाता हूँ अब किसी और काम पे। यहाँ पे काफ़ी सारी जगह है जहाँ पे अभी रिसर्च करनी है। इधर सारे में लगा दिया। वैसे मेटल्स मेरे को दो जगह और मिल गए हैं इधर। एक तो ये रहा और एक और था भी, ये एक इधर है और एक इधर है। दो जगह और मेटल्स मिल गए हैं तो मेटल्स की तो कमी नहीं पड़ने वाली। ये जो ब्लैक क्यूब्स हैं इनको मैं तोड़ सकता हूँ, मैंने भी तोड़ने पे लगाया है इसको, तो भी लगाता हूँ तोड़ने पे, देखता हूँ उससे क्या निकलता है।
Sector scanned.
किसी काम में आ सकते हैं वैसे। और ये टूट भी नहीं रहे अभी तो, मैंने लगाया तो है बट टूट क्यों नहीं रहे।
Research complete.
एक मिनट, यहाँ पे इन वाले ड्रोन्स को बुलाता हूँ, क्या था ये तोड़ पाए। हाँ ये तोड़ तो पा रहे हैं, ये तोड़ के इससे क्या मिला है? कुछ भी नहीं मिल रहा।
Meteor shower incoming.
ये बस मुझे हटाने पड़ेंगे जगह जगह जहाँ पे गिरे जा रहे हैं, तो इनको सबको ही जो है हटाता हूँ। सारों को हटा दिया और अब यहाँ पे DRONE हब लगा दूँ और एक ही DRONE हब बचा हुआ है। अब आगे अगर DRONE हब की जरूरत पड़ेगी तो मुझे DRONE हब जो है मंगाने पड़ेंगे और मंगाने के लिए वैसे बैलेंस तो आ रहा है, 3.2 बिलियन से 3.8 बिलियन हो गया। रेयर मेटल्स मैं एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, उससे प्रॉफिट हो रहा है। यहाँ पे लगाता हूँ DRONE हब को और इस वाली जगह पे जो है काफ़ी ज़्यादा रॉ मटेरियल चाहिए होगा। तीन तीन मुझे यहाँ पे DOME लगाने हैं, तीन रेयर METAL एक्सट्रैक्टर लगाने हैं, पूरी यहाँ पे लाइन्स लानी पड़ेंगी ELECTRICITY की भी और WATER की भी और OXYGEN की भी। और WATER और OXYGEN एक ही पाइप से आते हैं तो सिर्फ एक ही पाइप लाना पड़ेगा इधर।
Complete.
बाकी जो है अभी यहाँ पे वैसे सब कुछ स्टेबल चल रहा है और अपनी रॉकेट्स भी जो है चारों में वापस भेज चुका हूँ, चारों EARTH पे पहुँच चुकी हैं। तो वहाँ से 88 कॉलोनिस्ट मैं और बुलाऊंगा, बट उससे पहले मैं यहाँ पे और जगह बनाऊंगा। तो मैं यहाँ पे अभी तीन DOME और नए बनाने वाला हूँ रेयर मेटल्स के लिए, इधर ला के उनको रखूँगा। तो अभी तो जो है थोड़ा वेट करना पड़ेगा और कॉलोनिस्ट को बुलाने से पहले, क्योंकि ज़्यादा कॉलोनिस्ट बुलाने पे यहाँ पे जो है रिस्की काम भी हो सकता है, क्योंकि इन्हें टाइम नहीं लगता, ये एक एक करके टपक जाते हैं और सारे के सारे साफ हो जाते हैं और अपनी COLONY फेल हो जाती है। तो इसलिए पहले मैं उधर की साइड पूरी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट करूंगा, तब और कॉलोनीज बुलाऊंगा। अभी जितने हैं उतने ठीक हैं। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।